मेरे बच्चे कैसे हो तुम? बहुत समय से मैं तुमसे बात करने का प्रयास कर रहा हूं, लेकिन तुम अपने सामाजिक कार्यों में इस कदर बिजी हो कि तुम बिल्कुल भी मुझ पर अपना ध्यान नहीं दे रहे हो। तुम अपनी ऐसी व्यस्त जिंदगी में अपने परमपिता महादेव को याद करना बिल्कुल ही भूल चुके हो। मैं हर रोज तुमसे बात करने का प्रयास करता रहता हूँ, लेकिन तुम हो कि ध्यान ही नहीं दे रहे हो। लेकिन अगर तुम आज मेरा यह संदेश देख और सुन रहे हो तो तुम्हें मुझसे बात करने का समय मिल गया है। मेरे संदेश को सुनते ही तुम्हारा जीवन ऊर्जा में हो जाएगा और तुम्हारे जीवन के सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। मेरे बच्चे, आज मैं तुम्हें एक महत्वपूर्ण संदेश देने आया हूँ। मेरे बच्चे, मैं जानता हूँ कि तुम्हारा यह समय इस समय बहुत खराब चल रहा है। तुम्हें चारों तरफ हताशा ही हताशा मिल रही है। मेरे बच्चे, आज मैं तुम्हें यह बताऊंगा कि तुम्हारा जीवन कैसे हर्ष और उल्लास में व्यतीत हो और कैसे तुम्हारा सांसारिक जीवन अच्छा व्यतीत हो सके। मेरे बच्चे, जैसे ही तुम अपने जीवन में कोई अच्छा कर्म करना प्रारंभ करते हो, लोग तुम्हारे मार्ग में बाधाएं पैदा करना शुरू कर देते हैं। मेरे बच्चे, तुम उन बाधाओं की चिंता किए हुए बगैर बस अपना कर्म करते रहो। मैं तुम्हारी सारी चिंताएं दूर कर दूंगा, क्योंकि मेरे बच्चे, मैं यह देख रहा हूं कि तुम जो कर्म कर रहे हो वह सार्थक है। उस कर्म से किसी व्यक्ति का कोई नुकसान नहीं हो रहा है। मेरे बच्चे, आजकल का यह समाज इस तरह का हो चुका है कि वह किसी भी व्यक्ति को उन्नति के मार्ग पर आगे बढ़ता हुआ नहीं देख सकता है। यहाँ इस समाज में हर व्यक्ति एक दूसरे का शोषण और पतन करने का प्रयास कर रहा है, क्योंकि मेरे बच्चे, जब किसी व्यक्ति को कुछ हासिल नहीं होता है तो वह व्यक्ति दूसरों पर हर्ष और उल्लास करके अपने मन को संतोष देता है, परंतु मेरे बच्चे, वह यह नहीं जानता है कि उसका यह कर्म उसे निरंतर पतन के मार्ग की ओर अग्रसर करता चला जा रहा है। इसलिए मेरे बच्चे, तुम ऐसे लोगों की बातों पर ध्यान दिए हुए बगैर बस अपना कर्म करते जाओ, बाकी मैं तुम्हारा ध्यान रख रहा हूँ और तुम पर मैं आंच नहीं आने दूंगा और तुम्हारी सारी चिंताओं को मैं दूर कर दूंगा। मेरे बच्चे, मैं जानता हूँ कि तुम बहुत ही मेहनती हो, परंतु तुम जो कर्म कर रहे हो तुम्हारे उस कर्म का तुम्हें उचित फल नहीं मिल पा रहा है, जिस कारण से तुम बहुत जल्द ही निराश हो जाते हो।
लेकिन मेरे बच्चे, जब तुम कोई निर्णय लेते थे उस समय तुमने मुझे याद करना बंद कर दिया था। उसी का यह परिणाम है कि मुझे तुम्हारा मार्गदर्शन करने पुनः आना पड़ा और मैं अपने पिता होने के नाते अपना कर्तव्य भली भांति जानता हूँ, क्योंकि मेरे बच्चे तुम मेरे पुत्र हो और एक पिता अपने पुत्र को कभी निराश नहीं देख सकता है। बिना मेरी नज़र के तुम्हारा कोई भी कार्य पूर्ण नहीं हो सकता है। मेरे बच्चे, मैं तुमसे और तुम्हारे परिवार से अत्यधिक प्रेम करता हूँ। मेरे बच्चे, जैसे तुम्हारा परिवार तुम्हारे लिए आवश्यक है वैसे ही मैं तुम्हारे लिए भी आवश्यक हूँ। मेरे बच्चे, तुम्हें अपने ऊपर आत्मविश्वास होना चाहिए। तुम जो निर्णय ले रहे हो उसमें परिवार के सभी सदस्यों की रजामंदी होनी चाहिए और लोग क्या कहेंगे इसकी तुम्हें बिल्कुल भी चिंता नहीं करनी चाहिए, क्योंकि लोगों का काम है तुमको नीचा दिखाना और तुम्हारा हर जगह अपमान करना। मेरे बच्चे, तुम सिर्फ मेरी आज्ञा का पालन करो। मैं तुम्हें जो भी आदेश दे रहा हूँ उसको मानो, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए कभी भी कोई गलत निर्णय नहीं ले सकता हूँ जिससे कि तुम्हारा कोई नुकसान हो। मेरा आशीर्वाद से तुम्हारे सारे बिगड़े काम बन जाएंगे और तुम्हारे मार्ग की सारी बाधाएं दूर हो जाएंगी। मेरे बच्चे, मैं तुम्हारे साथ एक छाया के रूप में निरंतर साथ रह रहा हूँ। तुम्हारा कल्याण हो मेरे बच्चे।